नमस्ते एवरीबन वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल आइम अनॉनिमस और आइम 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 आइए तो एक यह वाइए आप प्लीज तो सपोर्ट में एंड चोल सम लव लेट सी तरेसिपी नाव तो आज जब मना रहे हैं बर्गर बर्गर बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए आठ उगलेवे आलू क्योंकि हमें सबसे पहले पैटी बना रहे हैं या फिर टिक की जो भी आब बोलते हैं उसको हम अच्छे से मैश करतेंगे यहाँ पर मैं मैशर की हेल्प से मैश कर दी हूँ आपके पास अगर मैशर नहीं हो तो आप हाथ उसे मैश कर सकते हैं एक बार आपके आलू अच्छे से मैश हो जाएं तो उसमें हम डालेंगे नमक यहाँ पर मैं वन एंड हाफ टी स्पून नमक यूज कर लई हूँ अब हम इसमें डालेंगे रेडचिली पाउडर यहां पर मैंने हाफ ती स्पूल रेडचिली पाउडर का यूश किया है इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए अब हम आलू की चोटी चोटी पैटी रेड़ी करेंगे आपको टाइटली इसको प्रेस करना है नहीं तो यह तेल बजाकर खुल सकती है एक बार हमारी सारी पैटी रेड़ी हो जाएंगी तो हम इसको इस मिक्स्चर में एक बार डाल कर और तेल में डाल देंगे आपर मैंने तेल पहले से गरम कर लिया था यह जो मिक्स्चर है यह कॉर्ण फ्लोर और वाटर का है एक एक करके हम सारी अपनी पैटी को तेल में डाल देंगे अब जब तक हमारी पैटी गोल्डन ग्राउन नहीं होती हम इसको सिखने के लिए छोड़ देंगे और आप पीच पीच में पैटी इसको पलटते रहिए देखे बलकुल इसी तरह से आपकी पैटी कोल्डन ब्राउन होनी चाहिए अब आप सारी पैटी से क्लेट में निकाल लेंगे अब हम लेंगे बर्गर बन और उनको वीच में से काट देंगे एक साइड लगाएंगे हम मैयोनीस अगर आपको मैयोनीस पसंद नहीं है तो आप स्केप कर सकते हैं और इसको स्पून की हेल्प से अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे दूसरी साइड लगाएंगे हम सॉस टमैटो केचप और इसको भी अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे अब इस पर रखेंगे हम अपनी पैटी अनियन स्लाइस और टमैटो स्लाइस मैंने आपर चीज स्लाइस पर आड़ की है मैंने इसमें नमक एड ने गिया क्योंकि चीज में थोड़ा नमक होता है और पैटी में भी हमने नमक डाला था अगर आपने चीज नहीं डालिया तो आप नमक एड कर सकते हैं अब हम बर्गर के बीच में तूद्पिक लगा देंगे जिससे यह हिलेना अब हम बर्गर को माइक्रोवेव में रखेंगे और तीन मिनट के लिए माइक्रोवेव होने के लिए छोड़ देंगे तीन मिनट बात हम अपने बर्गर को माइक्रोवेवेव से निकाल लेंगे नव योर बर्गर इस रेडी प्रीप जोड़ एंगे वाविवेवेवेवेवेवेवेव और रगर इस रखे से लिए करे लोगर को अधूशै को अभावेवेवेवे। also comment down which recipe do you want to see you in the next video